नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाज और मैं हूं आपके साथ Kajol Narayan. एक बार फिर हम आवाज बने हैं उन कोरोना योद्धाओं की जिन्होंने कोरोना काल में अपनी जान की परवाह किए बगैर दूसरों की जान बचाने का काम किया है। पिछले सप्ताह भी हमने इस मुद्दे को उठाया था क्योंकि कुछ ऐसे संविदा कर्मी हैं जिन्होंने कोरोना काल में काम किया लेकिन अब उन्हें नौकरी नहीं मिल रही है और इसी वजह से वो लगातार आंदोलन कर रहे हैं। साठ दिन से ज़्यादा का वक्त हो गया है, हर बार सिर्फ और सिर्फ आश्वासन ही मिल रहा है। पिछले सप्ताह जब प्रोग्राम आवाज़ में हमने इनकी आवाज़ उठाई थी तो बीजेपी नेता ने आश्वासन दिया था कि जल्द ही इस पूरे मुद्दे को सुलझाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन अब तक ये आंदोलन खत्म नहीं हुआ है। तो कोरोना के दौरान जिन्होंने लोगों की जान बचाने का काम किया, आज उन्हें ही अपने हक के लिए लड़ाई लड़नी पड़ रही है। आउटसोर्स के माध्यम से तैनात स्वास्थ्यकर्मी हटाए जाने के विरोध में छब्बीस तारीख से, आज से नहीं छब्बीस मार्च से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और आज अट्ठाईस मई हो गया है, चौसठवां दिन है। साठ दिन से ज्यादा मैं पहले ही आपसे बता रही हूं, और जिसमें अभी तक समस्त कर्मचारियों की सरकार द्वारा कोई भी सुध नहीं ली जा रही है। आश्वासन की बात यहाँ पर मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इससे पहले भी कैबिनेट में इस पूरे मसले को उठाने की बात की गई थी, लेकिन हुआ क्या, कुछ नहीं। जिसके विरोध में तमाम आउटसोर्स कर्मचारियों ने अपने खून से पत्र लिखा, जिन्हें पोस्टल के माध्यम से पत्र प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री को भेजा गया है। आप सोचिए कि वो कोरोना योद्धा जिन्होंने दो साल तक मेहनत की और बिना अपनी जान की परवाह किए दूसरों की जान बचाने का काम किया, उन्हें अपने खून से लेटर लिखना पड़ रहा है मुख्यमंत्री को, प्रधानमंत्री को, स्वास्थ्य मंत्री को, ताकि उनकी जो मांग है वो सुनी जा सके, उनकी जो मांग है वो पूरी हो सके। मांग सिर्फ इतनी कि आउटसोर्स से उन्हें रखा गया था, अब उन्हें पूरी तरह से रख लिया जाए, उनको एक नौकरी मिल जाए, क्योंकि वो अब पूरी तरह से बेरोजगार हो चुके हैं। चौंसठ दिन कम नहीं होते, एक ही जगह पर लगातार वो आंदोलन कर रहे हैं। इतनी भीषण गर्मी पड़ रही है, उसके बावजूद भी इनके जो हौसले हैं वो डगमगा नहीं रहे हैं। तो इसी पर आज हम चर्चा करेंगे कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, वादा खिलाफी का आरोप क्यों लग रहा है स्वास्थ्य मंत्री पर। बीजेपी नेता संजीव वर्मा हमारे साथ जुड़े हैं और इसके अलावा जो संविदा कर्मचारी हैं वो हमारे साथ जुड़ गए हैं। बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का News World India पर।
संजीव जी, इससे पहले भी हमने आवाज उठाई थी इन लोगों की, क्योंकि ये चौंसठ दिन से ज्यादा का वक्त हो गया है, आंदोलन लगातार कर रहे हैं। आश्वासन पिछले सप्ताह भी हमने इस प्रोग्राम में बीजेपी नेता से बातचीत की, आश्वासन मिला और स्वास्थ्य मंत्री पर भी वादा खिलाफी का आरोप लग रहा है। बताया गया था कि कैबिनेट में इस पर जरूर चर्चा होगी, लेकिन हो कुछ नहीं रहा है। क्यों आंखें मूंदे आप बैठे हैं, क्या वजह है इसके पीछे?
काजल जी देखिए, जिस प्रकार से हमारे छोटे भाई बहन कोरोना योद्धा जो कोरोना के समय पर आप आ, सरकार के द्वारा आउटसोर्सिंग के माध्यम से आ, अपनी सेवा देने के लिए छह माह का इनका एक टेन्योर रखा गया था कि आप आप लोग छह माह तक जब तक ये कोरोना रहेगा, क्योंकि किसी को भी आशा नहीं थी कि कोरोना काल इतना लंबा खींच जाएगा और दुर्भाग्य से कोरोना काफी लंबा खींचा, लगभग डेढ़ दो साल आ, आ, पूरे देश और विदेश ने इसकी विभीषिका को झेला।
हम्म हम्म हम्म
और जो हमारे छोटे भाई बहन जो कोरोना योद्धा के रूप में जिन लोगों ने अपनी सेवाएं दी, सबसे पहले मैं आप आप सबको सैल्यूट करता हूं कि आपने अपना जान की परवाह किए बगैर और एक हाई रिस्क जोन में रहते हुए जनता की सेवा की, तमाम लोगों की प्राण रक्षा करने का आप लोगों ने काम किया और आ, आ, सरकारों का जो आ, आ, उनके हाथ बनकर और अपना पूरा मनोयोग से आप लोगों ने जो काम किया, जनता की जान बचाने का जो आप लोगों ने काम किया, आपके जज्बे को सलाम।
हम्म
दूसरी बात, आप लोगों को छह माह का एक निश्चित टेन्योर के लिए रखा गया था और जो आपकी आ, सेवा आ, की जो शर्तें थी उसमें भी ये लिखा गया था कि आपको छह माह के लिए रखा गया और समय समय पर जैसे जैसे आ, आ, हर छह महीने पर आप लोगों का आ, इसको एक्सटेंड सरकार के द्वारा किया जाता रहा और पिछले लगभग दो साल से आप लोग आ, अपनी सेवाएं दे रहे हैं।
हम्म
और अब आपके प्रति पूरी संवेदनशीलता दिखाते हुए आप लोगों ने, आप लोगों का जो टेन्योर था वो लगभग मार्च में समाप्त हो गया था और सर, आप लोगों ने सरकार से गुहार लगाई कि हमने एक कठिन समय पर, जिस समय सब लोग अपनी जान बचाने के लिए अपने घरों में, अपने प्राण रक्षा में
हम्म हम्म सर सर ठीक है, ठीक है, हम्म हम्म ठीक है, आप बात पूरी करिए।
अपने घरों पर थे। काजल जी, काजल, काजल जी, काजल जी मेरी बात पूरी होने दीजिए प्लीज। आप हाँ, कि जिस समय सभी लोग अपनी प्राण रक्षा के लिए अपने घरों पर थे और ऐसे अ, कठिन समय पे आप लोग अपनी सेवाएं दे रहे थे, तो सरकार ने भी आपकी मांगों को पूरी सहानुभूति पूर्वक सुना और उसका संज्ञान लेते हुए माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी डॉक्टर धन सिंह रावत जी ने आप लोगों को आश्वस्त किया कि जो कैबिनेट की अभी अगली बैठक है, जो मैं सोच सोचता हूँ अभी उपचुनाव चल रहा है, उपचुनाव के लगभग तुरंत बाद आ, आ, कैबिनेट की बैठक होने जा रही है और उस कैबिनेट की बैठक में आप लोगों का जो निर्णय है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने आप लोगों को पूरी तरह आश्वस्त किया था कि जो दूसरी कैबिनेट की बैठक है उसमें आप लोगों के प्रति आप लोगों का हितों का पूरा ध्यान रखते हुए और एक सकारात्मक एक सकारात्मक आपका निर्णय लिया जाएगा।
हम्म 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 ठीक है सर। हम्म
और मैं आप सभी भाई बहनों से आ, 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 आग्रह करता हूं कि थोड़ा सा और धैर्य का परिचय दीजिए और अगली जो बैठक कैबिनेट की होने जा रही है उसमें आप लोगों के प्रति जो हाँ जो बिल्कुल एक सकारात्मक एक निर्णय आने वाला है, थोड़ा थोड़ा सा धैर्य रखिएगा।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है सर, सर ठीक है, ठीक है। आपने सैल्यूट किया इन्हें, पहले भी फूल बरसाए गए, लेकिन अब अब क्यों इतने दिन, चौसठ दिन जो बेरोजगार रहे हैं, इसका क्या होगा?
जी।
बाईस सौ ये कर्मचारी बताए जा रहे हैं, बाईस सौ परिवार यानी कि जुड़े हुए हैं, उनका क्या? और आगे जो आप बार बार ये कह रहे हैं कि जो धन सिंह रावत है उन्होंने आश्वासन दिया, आश्वासन दिया था, मैं मानती हूँ, कहा था कि कैबिनेट में इस फैसले को उठाया जाएगा और कोई ना कोई हल निकाला जाएगा। हुआ कुछ नहीं, कैबिनेट की बैठक हो चुकी है, अब अगली बैठक कब होगी ये किसी को नहीं पता। लेकिन सवाल ये है,
काजोल जी काजोल जी का, काजोल जी नेक्स्ट बैठक की बात हुई थी, नेक्स्ट बैठक की बात हुई थी।
हम्म सर अभी ये जो संविदा कर्मचारी हमारे साथ जुड़े हैं इनसे पूछ लेते हैं, पूछ लेते हैं नाराजगी जो है इनमें मेरे से, मेरे सवाल नहीं है सर।
हम्म।
सर हमारा तो मकसद है कि इनकी आवाज आप लोगों तक पहुंचे, मैं आप पर सवाल नहीं उठा रही हूं, आपसे मुझे कोई शिकायत नहीं है सर, ना आपकी सरकार से कोई शिकायत है, शिकायत है तो इन लोगों की है, बस मैं एक मीडिएटर बन रही हूं ताकि इनकी आवाज आप लोगों तक पहुंच सके। सुष्मिता हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। सुष्मिता, क्या परेशानी है, किस तरह की दिक्कतें आ रही हैं? खून से पत्र लिख दिया है सर, आप सुन रहे हैं, खून से लेटर लिख दिया है, उसके बाद भी अगर कोई कार्रवाई ना हो तो कैसा लगता है? सुष्मिता हमें बताएंगे। सुष्मिता।
आ, पहले तो मैं आपको धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आपका जो नाम है आवाज़, वो सच्ची में हमारी आवाज़ बन रहा है, आपका जो माध्यम है मीडिया का। और पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि ठीक है, आपने बोला कि हम अगली बैठक में आपकी बात रखेंगे, लेकिन कितनी बैठकें हो चुकी है हमारे धरने के बीच में। और आप जो बोल रहे हैं कि धैर्य रखिए, धैर्य का परिचय तो हम खुद अपनी ड्यूटी में दे चुके हैं सर। जब हम आठ आठ घंटे पीपी किट पहनते थे तब हमें धैर्य रहता था कि हाँ हमें अभी और पहनना है, पसीना आता था लेकिन फिर भी हम धैर्य में रहते थे कि चलो हमें अपने मरीजों के लिए थोड़ी देर और पसीना बहाना भी पड़े तो कोई बात नहीं, हमारे अंदर धैर्य था। तो धैर्य का परिचय तो हम अपनी ड्यूटी पे ही दे चुके हैं, तो अब धैर्य का परिचय देने की जरूरत नहीं है हमें। खैर वो पूरी दुनिया ने देखा है हमारा धैर्य, जब हमने आठ आठ बारह बारह घंटे पीपी किट पहनी। लेकिन यह है कि जो आप बोल रहे हैं ना कि अगली बैठक में रखा जाएगा, फिर अगली बैठक में रखा जाएगा, तो आपको मैं बता देती हूँ कि जो माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी हैं उन्होंने इस, इस वाली बैठक से, जो अभी बैठक हो चुकी है कैबिनेट की, उससे पहले भी यही बोला था कि अगली बैठक में रखा जाएगा, तो वो बैठक तो निकल गई। अब आपने बोला कि अब अगली बैठक में रखा जाएगा, तो ये तो एक कंटिन्यूअस एक वो ही बन गया है कि बस आपको जिससे के पास भी हम जाएंगे वो बोलेगा अगली बैठक, फिर अगली बैठक, फिर अगली बैठक। तो आप ये बता दीजिए कि ये कब खत्म होगा, ये अगली बैठक वाला जो आपका डायलॉग है ये कब खत्म होगा?
सर सर जवाब दीजिए।
काजोल काजोल जी देखिए, जैसे सुष्मिता जी ने अभी बोला कि आ, आपको आश्वस्त किया गया था कि अगली बैठक में, लेकिन अभी विगत में जो कैबिनेट की बैठक हुई उसमें उसमें
हम्म हम्म सर ये कह दीजिए ना, सर सर ये कह दीजिए ना कि चुनाव में चुनाव में बिजी हैं, इस वजह से इन, इस इनकी ओर ध्यान नहीं जा रहा है।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, चुनाव अपनी जगह काम, चुनाव अपनी जगह है, आपका मुद्दा अपनी जगह है, सरकार के सारे काम अपनी जगह है, तो आप हर चीज को चुनाव से जोड़ के ना देखें तो मैं सोचता हूँ ज्यादा बेहतर रहेगा।
सर लेकिन हम्म हम्म सर मैं नहीं जोड़ रही हूँ, मजबू, मजबूरन जोड़ना पड़ रहा है, मेरा कोई इरादा नहीं है जोड़ने का, कोई भी इरादा नहीं है सर।
जी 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 काजोल काजोल जी देखिए, जैसे सुष्मिता जी ने कहा आ, कि आ, आ, कैबिनेट बैठक में की बात हुई थी।
हम्म
हाँ, कैबिनेट बैठक की बात हुई थी, लेकिन बहुत सारी टेक्निकलिटीज होती हैं और मैं सोचता हूँ आपका एक बहुत एक साधारण सा मुद्दा नहीं है, क्योंकि आउटसोर्सिंग का मुद्दा है और इसमें टर्म एक्सटेंड करने का मुद्दा है।
बिल्कुल।
बहुत सारी चीजों से, बहुत सारे विभागों से राय ली जाती है, सहमति ली जाती है।
हम्म
एक और मैं सोचता हूँ जहां आपने थोड़ा इतना धैर्य रखा, कुछ दिनों की और बात है, पांच सात दस दिन, पांच सात दिन के अंदर मैं सोचता हूँ जैसे उपचुनाव, जैसे
आप आप गारंटी ले रहे हैं सर? सर सर आप गारंटी ले रहे हैं, आप गारंटी ले रहे हैं पांच से दस दिन में?
बिल्कुल गारंटी ले रहा हूँ काजोल, काजोल जी, मैं पूरी गारंटी ले रहा हूँ, मैं पूरी गारंटी
सर ये क्लिप अलग से निकलवा लूंगी मैं, ये क्लिप अलग से निकलवाऊंगी, ये गारंटी वाली क्लिप अलग से निकलवाऊंगी सर मैं, और आपको जोड़ूंगी, आपको फिर जोड़ूंगी।
जी जी बिल्कुल निकलवाइए, बिल्कुल निकलवाइए,
अगर दस दिन के अंदर ये होता है तो आपको जोड़ूंगी मैं और आपको शुभकामनाएं भी दूंगी बहुत।
जरूर, बिल, बिल, बिल्कुल बिल्कुल काजोल जी, देखिए हमारे छोटे भाई बहन हैं, हम हम और, और भारतीय जनता पार्टी और पूरी सरकार आपके साथ खड़ी है पूरी संवेदनशीलता के साथ।
हम्म
और आप यकीन कीजिए, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। आपने जो साठ चौसठ दिन की आप बात कह रहे हैं, जरूर आप लोग साठ चौसठ दिन आप लोग आप लोगों ने इंतजार किया।
हम्म
मैं मैं आपसे एक आग्रह है मेरा कि पांच सात दिन के अंदर अंदर कैबिनेट की बैठक होने जा रही है और इस वाली कैबिनेट बैठक में आपके प्रति एक सकारात्मक जो निर्णय होने जा रहा है, ठीक है, आप आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए।
ठीक है, ठीक है सर। हम्म ठीक है,
और काजोल जी, साथ ही मैं आपसे एक आग्रह और करना चाहता हूं बच्चों से।
ठीक है। हम्म
देखिए, कांग्रेस पार्टी आपके कंधों पर बंदूक रखकर चलाना चाह रही है, वो राजनीति कर रही है।
सर मैंने तो अभी जिक्र ही नहीं किया कांग्रेस का
उनकी राजनीति में उनकी उनकी राजनीति में बिल्कुल मत आइए। वो केवल और केवल केवल और केवल आपको उकसाने का काम कर रहे हैं, आपको भ्रमित करने का काम कर रहे हैं, आपसे झूठ बोलने का काम कर रहे हैं।
सर, विपक्ष का तो जिक्र ही नहीं हुआ है सर। एक सेकंड सर,
भारतीय जनता पार्टी और सरकार आपके साथ खड़ी है, आप विश्वास कीजिएगा।
संजीव जी ठीक है, ठीक है संजीव जी, विपक्ष का तो यहाँ जिक्र ना मैंने किया है ना सुष्मिता जी ने किया है। मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि अगर कोई भी जनप्रतिनिधि जिसे जनता चुनती है, चाहे वो प्रधान हो, चाहे वो विधायक हो, चाहे वो सांसद हो, चाहे वो मुख्यमंत्री हो, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, कोई भी हो, लेकिन जो क्षेत्र से जुड़ा हुआ व्यक्ति है, मैं सिर्फ यही गुजारिश करना चाहती हूँ कि ऐसी समस्याओं में लोगों को दर दर ना भटकना पड़े। अपने क्षेत्र की समस्या सांसद विधायक को पता होनी चाहिए, वो खुद उनके पास जाए, उन्हें आश्वस्त करे। लेकिन होता क्या है सर कि ये लोग दर दर भटकते हैं और चक्कर काटते रहते हैं, कार्यालय के काटते रहते हैं, काटते रहते हैं और काट काट के फिर साठ से सत्तर दिन हो जाते हैं। तो यही गुजारिश है। आप अभी विपक्ष का जिक्र कर रहे हैं तो विपक्ष का जिक्र मैंने अब तक किया ही नहीं है। दूसरी बात यह है कि संजय भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये भी कोरोना योद्धा हैं। संजय, मेरी आवाज मिल रही है आपको? संजय, संजीव जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। संजीव जी आश्वस्त कर रहे हैं कि दस दिन के अंदर समस्या खत्म हो जाएगी।
तो नमस्कार। और जैसे कि हमारे बीच संजीव जी ने बताया, मैं एक बार शुरू से उनकी जो बातें थी उन पे बहुत गौर से सुन रहा था और उन्होंने एक बात बोली थी कि मैं सैल्यूट करता हूँ, और दूसरी बात बोली थी कि आपने छह माह का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ था, जिसे सरकार ने समय समय पर आगे बढ़ाया।
हम्म
और जो उनकी तीसरी बात थी, उन्होंने बोला कि जो अगली कैबिनेट है उसमें सकारात्मक रूप से आपके पक्ष में फैसला लिया जाएगा। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो अगर हमने छह माह का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया तो कॉन्ट्रैक्ट हमने भी पढ़ा था और जितने भी हमारे कोरोना योद्धा थे सभी ने उन कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ के निर्णय लिया। और उसमें एक शब्द यह भी था कि जब तक कोरोना काल खत्म नहीं होता तब तक आपसे सेवाएं ली जाएगी। और उस कॉन्ट्रैक्ट में एक ये भी बात थी कि आपको छह घंटे की ड्यूटी करनी है
हम्म
और हम छह घंटे के बदले बारह बारह घंटे, चौदह चौदह घंटे, सोलह सोलह घंटे हमने ड्यूटी की है। जो आप सारी, जो आपने सारी बातें बोली, मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। और आपने इसमें एक चीज और बताया थी कि अगले कैबिनेट की बैठक में जब इस बार कैबिनेट हुई तो एक दिन पूर्व जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं धन सिंह रावत जी, उनसे मुलाकात हुई थी हमारे दून अस्पताल में, वो पूर्व विधायक थे, तो हमने मुलाकात की थी और हमने जो हमारा पूरा प्रकरण चल रहा था, जो हम धरने पे बैठे हुए थे, हमने उनके सम्मुख वो बातें भी रखी, उनसे पांच छह बार भी मिल चुके हैं और उन्होंने बड़े मुस्कुराते हुए ढंग से बोला,
हम्म हम्म सर जवाब दे दीजिए।
उन्हें बड़े मुस्कुराते उन्होंने बड़े मुस्कुराते हुए ढंग से कहा और पीठ थपथपाई, कल जो आपका कैबिनेट होने जा रहा है बस आपका ही मुद्दा रखा जाएगा उस कैबिनेट में।
बैठिए सर, ठीक है, आ जाओ आप इधर आ जाओ।
संजीव जी, आपने सब सुन लिया होगा संजय ने जो कुछ बोला।
हेलो।
और मैं इसमें एक और एक और बात जो आपने लास्ट एक बात कही थी कि मैं
जी जी
हम्म हम्म
गारंटी देता हूँ।
जी।
सर ये फ़ोन के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से अगर आप गारंटी लेते हैं, मैं बात पूरी कहना चाहता हूँ, अगर आप गारंटी लेते हैं, आप आइए हमारे जो धरना स्थल, जो हम धरने पे बैठे हुए हैं विगत पैंसठ दिन
काजोल जी, जी जी। का,
हम्म
से, वहाँ पे आइए, आपका स्वागत है।
काजोल जी,
और अपना एक जो
काजोल जी,
एक मिनट सर, बात कंप्लीट करने दीजिए, एक मिनट बस।
मैं सर मेरी बात
संजय, बात
जी।
कि जो हमारी मांग है, जो हमारी मांग है उसको सरकार तक पहुंचाए।
कंप्लीट हो गई? हम्म
आपने बोला मैं गारंटी लेता हूँ।
ठीक है।
देखिए शायद वो जो हमारे पिछले बार आए थे सत्यवीर जी, उनने बोला था मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ और मंत्री जी से मेरी डेली वार्ता होती है।
हम्म हम्म
करीब एक दिन, एक दिन नहीं एक हफ्ता पूर्व की बात है। और ये आप बात आपने भी कही है कि मैं गारंटी लेता हूँ।
हम्म
देखिए कथनी और करनी, इसमें बहुत अंतर स्पष्ट होता है कि कथनी क्या है और करनी क्या है।
संजीव जी, कथनी और करनी से बहुत अंतर स्पष्ट होता है।
और एक बात और मैं आपके समक्ष आज लाना चाहता हूँ कि सभी
संजय ये कह रहे हैं, संजय बहुत गुस्से में है और संजय का ये कहना है कि आश्वासन पे आश्वासन मिल रहा है लेकिन हमारी कोई सुध लेने नहीं आ रहा है। संजय कह रहे हैं कि अगर आपको गारंटी आप दे रहे हैं या इतना ही हमारे प्रति आपके अंदर खेद है तो आप आइए, हमारे इस आंदोलन में शामिल होइए, हमसे बातचीत करने वहीं आंदोलन वाले स्थान पर बैठिए।
काजोल काजोल जी,
और मैं एक एक
हम्म संजय एक मिनट, संजीव जी।
काजोल जी, काजोल बेटा, बेटा एक मिनट मेरे को बात रखने दो।
हम्म
काजोल जी, मेरे छोटे भाई संजय जी आ, का उद्देश्य क्या है?
हम्म
आ, क्या आप केवल धरना स्थल पर बैठकर आपकी ईगो सेटिस्फाई होती है, या आपको अपने जो आपका मैटर है वो सॉर्ट आउट आप लोग करवाने में के ज्यादा इच्छुक हैं? दोनों बात बिल्कुल अलग अलग है। और जिस तरह से आपने कहा कि पहली वाली जो हमारी कैबिनेट बैठक हुई उसमें आपके मुद्दे को नहीं लाया गया, तो देखिए काजोल जी, मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, एक नीतिगत मामला है आप लोगों का, और बहुत बहुत सारे एक प्रोसेस होता है उसका, कई विभागों का कोऑर्डिनेशन होता है, तो एक पूरे कोऑर्डिनेशन के साथ आपका मसला हल हो, आप उस मसले का हल चाहते हैं या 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 आ, अपनी जो आप लोगों के विपक्ष आप लोगों को भ्रमित कर रहा है, आ, या उस चीज को आप प्रायोरिटी देना चाहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
मेरे हिसाब से आपने आपने कहा, और मैं जहां तक मैं समझ पा रहा हूं कि आप लोग चाहते हैं आ, आ, आप
नहीं संजय जी, इतनी भीषण गर्मी में किसी को शौक तो नहीं होगा कि वो बिना मतलब के भीषण गर्मी में बैठ के आंदोलन करे। और रही बात विपक्ष की, तो मैं सुष्मिता से पूछ लेती हूँ। सुष्मिता, कोई विपक्षी नेता आपके पास आया है आपकी सुध लेने के लिए? सुष्मिता बताएंगी।
देखिए, मैं पहले आ, मंत्री जी से ये बोलना चाहती हूँ कि विपक्ष पक्ष क्या होता है ये हमारे समझ में नहीं आता, क्योंकि ना हमने ये पढ़ा है ना हमें पता है। हम बेसिकली हमने डिग्री ली, हमने पढ़ाई करी, हमारे घर वालों ने हमारे पे पैसे लगाए, तो उन्होंने हमें ये इस चीज के लिए नहीं करा, या हमारा सपना नहीं था कि हम धरने पे बैठेंगे या हम अपना ईगो दिखाएंगे धरने पे बैठ के। हमने सर डिग्रियां इसलिए ली हैं ताकि हम नौकरी कर सके, Uttarakhand का विकास कर सके, Uttarakhand में अपनी सेवा दे सके। तो एटलीस्ट हमने धरने पे बैठने का वो तो नहीं है हमारा कि हम डिग्री लेके धरने पे बैठेंगे या अपनी ईगो करेंगे या हम आपको कोई नेतागिरी दिखाएंगे। तो धरने पे बैठना हमारा प्रोफेशन नहीं है और धरने पे बैठना हमने सीखा नहीं है कहीं से, ना उसकी कोई डिग्री थी है। ठीक है, डिग्री हमने जिस चीज की ली थी हम उसी, उसी नौकरी पे थे, उस नौकरी से हमें हटा दिया गया और हम वापस अपनी डिग्री के लिए ही, अपनी डिग्री वाली नौकरी के लिए ही कर रहे हैं। तो इसमें आप ये मत बोलिए कि हम धरना अपनी ईगो के लिए कर रहे हैं। धरना करना हमारी मजबूरी है जो हमें सरकार ने मजबूर करा है करने के लिए।
सर अब सुन लिया आपने।
जी काजोल जी, काजोल जी देखिए, मैं मैंने आपको ये नहीं कहा कि आप लोग ईगो, आप लोग कोई ईगो का प्रश्न बना रहे हैं।
हम्म हम्म
मैंने आपको केवल इतना कहा कि मेरे को आप अपने उससे नहीं बोलने हैं।
आप बस सेटिस्फाइड कर दीजिए सर, सेटिस्फाइड कर दीजिए इन्हें, आश्वस्त कर दीजिए कि हाँ दस दिन के अंदर या आठ दिन के अंदर कैबिनेट की जो बैठक होगी उसके बाद बड़ा फैसला ले लिया जाएगा नीतिगत तरीके से।
ले, ले मैं का, का, काजोल जी, काजोल जी मैं मैंने पहले भी कहा, आ, अभी जो आ, आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर
हम्म
जो हमारी अगली कैबिनेट बैठक होने जा रही है, उस बैठक में आपके प्रति एक सकारात्मक फैसला लिया जाएगा।
हम्म
आपके हितों का पूरा ध्यान रखते हुए फैसला फैसला लिया जाएगा।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है। हमारी कथनी और करनी में किसी प्रकार का कोई भेद नहीं है।
उम्मीद है सर, उम्मीद है सर।
और सर, और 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 साथ ही सरकार की भी करनी और कथनी में किसी प्रकार का कोई भेद नहीं है।
हम्म
सरकार पूरी गंभीरता के साथ, बिल्कुल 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 काजोल जी, सरकार आप सरकार के आप ऊपर आप पूरा विश्वास रखिएगा और अगली कैबिनेट बैठक में आपके हितों का सर्वोपरि ध्यान रखते हुए एक सकारात्मक निर्णय लिया जाएगा।
उम्मीद यही है सर आपसे। हम्म हम्म ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर।
आप विश्वास कीजिए और निश्चिंत रहिएगा।
हम्म ठीक है सर, आ, मेरे पास समय की कमी है तो मैं चर्चा को यहीं समाप्त करना चाहूंगी। आप सभी का बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि जो भी कोरोना योद्धा हैं, जो भी कोरोना वॉरियर्स हैं, जिस तरह से अभी संजीव जी ने कहा कि बहुत ही सकारात्मक तरीके से बात रखी जाएगी और एक सकारात्मक हल जो है इस मुद्दे का निकाला जाएगा। उम्मीद है क्योंकि चौसठ दिन से ज़्यादा हो गए हैं, कोरोना योद्धा लगातार नौकरी बहाली की मांग कर रहे हैं और आगे उन्हें ये सब और ज़्यादा ना झेलना पड़े, जिस तरह की उम्मीद यहाँ पर बीजेपी नेता बांध रहे हैं। हम आशा करते हैं कि जल्द से जल्द नौकरी बहाली हो, एक सकारात्मक जो हल है इनकी मुसीबतों का निकल सके। फिलहाल के लिए इतना ही। अगले सप्ताह आप फिर लौटेंगे किसी और मुद्दे पर, किसी और की आवाज बनकर।